इस तरीके के प्रश्न का कैसे हल करें। एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंदें हैं, तो इस थैले में से एक गेंद यादृच्छिक निकाली जाती है। लाल होने की प्रायिकता और लाल नहीं होने की प्रायिकता हमें पता करनी है। तो देखिए बिल्कुल सिंपल है। तो ऐसे प्रश्न में हम क्या करेंगे हल में, सर्वप्रथम हमें दिया है, क्या दिया है, लाल गेंदों की संख्या कितनी है, तीन। काली गेंदों की संख्या पाँच। गेंदों की कुल संख्या तीन प्लस पाँच कितनी है, आठ। ये चीज़ निकल गई। अब एक गेंद हमने क्या निकाली, एक गेंद यादृच्छिक निकाली गई है, तो उसमें लाल होने की प्रायिकता, लाल गेंद प्राप्त होने की या करने की प्रायिकता कैसे आएगी, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे परिणामों की कुल संख्या, या ऐसे समझ लो अनुकूल परिणाम यानी लाल गेंद कितनी है, तीन है, और परिणामों की कुल संख्या, कुल संख्या यानी कुल गेंदें कितनी हैं, कुल गेंदें आठ है। ठीक है, ये आपका उत्तर आ गया। दूसरे में ये क्या पूछ रहा है, लाल नहीं हो, क्या हो, लाल नहीं हो, तो हम क्या लिखेंगे इसको, लाल गेंद न प्राप्त करने की प्रायिकता ये कैसे आती है, एक माइनस लाल गेंद की प्रायिकता, लाल गेंद आने की प्रायिकता, तो एक माइनस लाल गेंद आने की कितनी है, तीन बटे आठ, आठ का यहाँ गुणा होगा, एक गुणा आठ कितना आठ, माइनस ये तीन और बट्टे आठ, आठ में से तीन गया गया पाँच बट्टे कितना गया आठ, ये आपका उत्तर है। ओके, तो इस प्रकार से <clears throat> ये हमारे कैलकुलेशन हो जाती है। अब इसको आप दूसरे शब्दों में कैसे समझ सकते हैं, लाल गेंद प्राप्त नहीं होने के मतलब दो कलर आपके पास, एक लाल है और एक आपके पास काली है, तो लाल नहीं आएगी तो कौन आएगी, काली। तो काली गेंदों की संख्या कितनी है, पाँच है, तो ये लो पाँच, कुल गेंदें कितनी आठ। तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं।